मार्च सन 1776 में भी पुरंदर की संदी के मुताबिक रागोबा को राजनीती से तौबा करनी थी पर अंग्रेज बाज नहीं आये वो रागोबा को खुले तौर पर पनहा देते रहे दूसरी तरफ पुणे में अंग्रेज राजदूतों के लापरवाही से भरे रवये को देखकर नाना फटनवीस ने अंग्रेजों को दरकेनार किया और फ्रांसीसियों को तवज्यों देना शुरू कर दिया तो 16 साल बार ऐसा लगने लगा था कि फ्रांस हिंदुस्तान की राजनीती में फिर से एक बार धमाकेदार वापसी करेगा अब की बार फ्रांसीसियों को ये दो मजबूत बाजू मिल गए थे मराठे और मैसूर इसका बहाना लेकर वारन हैस्टिंग्स ने लंदन के कोर्ट आफ डारेक्टर्स की हुक्म उदूली करते हुए मार्श सन 1778 में मराठों के खिलाफ युद्ध होशित कर दिया वारन हैस्टिंग्स ने मार्श में एक बड़ी सेना लेसली की कमान में मध्य भारत से होते हुए पुणे पर हमला करने के लिए रवाना कर दी बंबई सेना को निर्देश मिले कि कलकप्ता से पुणे पर हमला करने आ रही सेना की मदद के लिए तयार रहें और पुणे पर दो तरफा हमला करें तो इस तरह से पुणे पर दो तरफ से एक साथ हमला होने जा रहा था अब देखते हैं कि कमपणी का ये आत्म विश्वास कैसे अंदविश्वास साबित हुआ लेसली की अगवाई में एक बहुत बड़ी सेना कलकत्ता से चल पड़ी और ये सेना अप्रेल सन 1778 में इलाबाद पहुँची लेकिन इसके आगे मराठा राजी शुरू होता था इसमें जोर जबरदस्ती से घुसना उतना आसान नहीं था और इसके लिए अंग्रेजों ने पुणे में भी इंतजामात कर रखी थे दक्षन में पुणे दर्बार के लिए शगुन ठीक नहीं थे जगे जगे विद्रोह भड़के हुए थे हैदर और हैदराबाद का कोई भरोसा नहीं था बलकि हैदर तो दक्षिनी मराठा इलाकों पर हमले किये जा रहा था कोलापुर का विद्रोह भी चली रहा था जिससे महाद जी निपट रहे थे तो इस समय दक्षन की समस्य हैं सुलजाने के लिए सभी बड़े मराठा सरदार पुणे और उसके आसपास मौजूद थे जब पुणे दरबार वो पता चला कि एक बड़ी सेना कलकत्ता से पुणे पर हमला करने चली आ रही है तो पुणे दरबार के तो होशी उड़ गए क्योंकि इस वक्त महाद जी कूलापुर में उल्जे हुए थे अंग्रेज अफसरों मौस्टिन, मैलिट और अप्टन ने कूटनेटिक चालों से पुणे दरबार में सेन लगा दी थी वहाँ फील्डिंग जमा कर मौका देखकर वो सब निकल लिये थे अब तक बारा भाई के बागी दरबारियों का एक तबका रागोबा का साथ देने लग गया था और बारा भाई में फूट पढ़ चुकी थी नाना फटनवीस के खिलाफ बगावत हो गई थी और पुणे में बारा भाई के बागी दरबारियों ने नाना फटनवीस को नजर बंद कर लिया था ताकि कलकत्ता से आने वाली सेना जल्द से जल्द पुणे पहुँच सके और दूसरी तरफ बंबई की सेना के सहरे रागोबा पुणे पहुँच सके और फिर से पेशवा बनकर सबसे बदला ले सके इस समय महाद जी कोलापुर में व्यस्त थे इसलिए नाना फड़नवीस को बचाने नहीं आ सकते थे तो बारा भाई के इस बागी तबके ने इन बागी दरबारियोंने कलकत्ता से इस आने वाली सेना को यहुना पार मराठा राज्य में घुसने की अनुमती भी दे दी और नाना फड़नवीस बेबस होकर पहला कदम रखा लेकिन इसी बीच अप्रेल सन 1778 के अंत तक महाद जी ने कोलापूर से घुटने टिकवा दिये थे और समझोता करवा लिया अब हैदर अली के हमले से कम से कम पुणे और सातारा को तो कोई खतरा नहीं था अप्रेल में कोलापूर का किस्सा निप्टा कर जु इस दौरान पुणे दरबार का सौभा की ही था कि लेसली यमुना पार करने के बावजूद मई से अक्तूबर तक बुंदेल खंड में ही फसा रहा उससे आगे नहीं बढ़ताया चारे पानी की कमी और गर्मी की वजह से बुंदेल खंड में ही लेसली के पहिये जाम हो गए पर अक्तूबर में लेसली की बुंदेल खंड में ही मृत्यों हो गई और उसकी जगहे लेली एक बहतरीन, कतिभाशाली और पराक्रमी सेनापती गौडार्ड ने। नर्मदा पार करके आगे बढ़ने के लिए इसी वक्त महाजी ने बंबई सेना के खिलाफ मोर्चा संभाला और तुकोजी होलकर ने भी उनका पूरा साथ दिया। पुने में जीत लेंगे और पुने में अंग्रेजों के खबरी बताते रहे कि राहोबा अगर जल्दी पुने पहुँच जाता है तो स्थिति तुरंत बदल जाएगी और सब राहोबा का स्वागत करेंगे। लेकिन खबरीयों की ये जानकारी बिल्कुल गलत थी वो ये भूल गये थे कि अब पुने में बाजी पलट चुकी थी और उपर से बागी दरबारियों का भी खात्मा हो गया था। तो पुने के बागीयों की बातों में आकर उन सब के बुलावे पर मौका परस्ती और अपने जोशो जुनून में मजबूर होकर बंबई की सेना ने गौडाट का इंतजाब न करते हुए नवंबर के अंत में पुने पर चढ़ाई कर दी। पर जब रागोबा को लेकर ये बंबई सेना पनवेल के रास्ते भोर घाट खंडाला घाट चढ़ने लगी तो उसको नाना नानी दोनों याद आ गए। जब घाट चढ़कर उपर आ चुके तो पता चला कि महाद जी ने बंबई सेना का घाट उतर कर बंबई वापस जाने का रास्ता घाट के नीचे मैदानों में काट दिया है तो बंबई जाने का रास्ता बंद हो चुका था और घाट के उपर पठार पे मराठों द्वारा स्कॉर्च अर्थ तक्नीक का इस्तमाल किया जा रहा था यानि आपको चारा पानी रसत खाना कुछ नहीं मिलेगा जहरी की काबिलियत उसके साथ नहीं थी दिसंबर में वहां गौडार नर्मदा पार कर रहा था और यहां पुना से 15 मील दूर बंबई की सेना में हाय हाय मची हुई थी त्राही त्राही मची हुई थी आखिर सन 1789 में बंबई सेना ने हार कर उसी 14 जनवरी के दिन हथियार डाल द दिसंबर सन 1778 और जनवरी सन 1789 के दर्मयान हुआ ये वडगाओं का युद्ध अंग्रेज हार चुके थे तो जनवरी सन 1789 में बडगाओं की संधी हुई असल में संधी न होकर एक समझोता कहलाया इसकी कई शर्तों में से एक शर्त ये भी थी कि गौडाट की जो सेना भार पार करके पुणे पर हमला करने आ रही थी उसे सरसमान रास्ते से ही कलकत्ता वापस लोटा दिया जाए रागोबा को पुणे दर्बार के हवाले कर दिया गया इस तरह से वडगाओं में हार कर बंबई सेना भारी नुकसान उठा कर मुह लटका कर घर वापस लोटाई ये पहला भोरगाट अभियान पूरी तरह से असफल जनवरी में जब गौडाड नर्मदा पार करके गिरता पड़ता बुरहानपूर पहुंचा तो उसे ये वडगाओं की बुरी खबर मिली गौडाड का इरादा तो ये था कि बुरहानपूर से औरंगाबाद होते हुए पु पहुँचा ताकि वहां से बंबई जाकर नए सिरे से जंग की जा सके लेकिन गौडाड ने जाने अंजाने में एक ऐसा काम कर दिखाया था जो इतिहास में पहले भी कभी नहीं हुआ था और उसके बाद भी कभी नहीं हुआ यानि कलकत्ता से बंबई पूरे भारत को सारी फौरे साद सामान के साथ जमीन के रास्ते पार किया और ऐसा कर पाना आज की तारीख में भी काफी कठेन है इसी से समझा जा सकता है कि गौडाड किस श्रेणी का सेनापती रहा हुगा दूसरी और बंबई के सेनापती एगरटन और कॉकबन को उनकी नाकाम्याबी के लिए और उनके बचपनी के लिए बरखास्त कर दिया गया उधर पुने में फरवरी में ऐसा तै किया गया था कि रागोबा को जहासी की जागीर दे दी जाएगी जहां से वो अपना घुजर बसर करता रहेगा पर पुने दरवार और केंद्र में राजनीती से दूर रहेगा लेकिन ये सब उतना आसान नहीं था